pm Kisan Samman Nidhi योजना में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं वंचित किसानों के बारे में, जिन किसानों का बेनिफिशरी में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आया हुआ है और उन प्रॉब्लम के कारण pm Kisan सम्मान निधि योजना का जो पंद्रहवीं किस्त का पैसा आया था उस टाइम उन किसानों को पैसा नहीं मिला है। और कुछ ऐसे किसान हैं जिनका कहना है कि हम 2019 में रजिस्ट्रेशन किए हैं, उसके बाद हमको एक किस्त मिला है, उसके बाद एक भी किस्त हमको नहीं मिला है और मेरा बेनिफिशरी में क्या प्रॉब्लम है हमको समझ में नहीं आता है। और कुछ ऐसे किसान हैं जिनका कहना है कि हमको दो चार किस्त मिला है और उसके बाद हमको पैसा नहीं मिला है। और कुछ ऐसे भी किसान हैं जिनका कहना है कि हम 2020 में रजिस्ट्रेशन किए, उसके बाद pm Kisan सम्मान निधि योजना की तरफ से एक भी रुपये हमको नहीं दिया गया। कुछ ऐसे भी किसान हैं जिनका कहना है कि पंद्रहवीं किस्त का जो पैसा भेजा गया था उस टाइम किसानों के अकाउंट में पैसा भेजा गया, लेकिन मेरा अकाउंट में नहीं आया है। तो सभी के बारे में इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी हम देने वाले हैं और उसके बाद अपना प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे इसके बारे में भी आपको इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी आपको मिलने वाला है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको हम दिखाते हैं कि pm Kisan सम्मान निधि योजना में क्या प्रॉब्लम आया हुआ है और आपका प्रॉब्लम कैसे सॉल्व किया जाएगा और आपका प्रॉब्लम कब से शो कर रहा है। तो सबसे पहले आपको इस लिंक पर आना होगा, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस लिंक पर क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं कि आपका बेनिफिशरी में क्या प्रॉब्लम आया हुआ है। अगर आप pm Kisan के वेबसाइट में जाकर बेनिफिशरी स्टेटस चेक करते हैं और वहां पर देखते हैं कि वहां पर सब कुछ सही बता रहा, फिर भी मेरा pm Kisan योजना का पैसा नहीं आया है। आपको यहाँ पर जो ओरिजिनल आपका जो भी प्रॉब्लम रहेगा यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। इसके लिए आपको क्या काम करना होगा, सबसे पहले आपको यहाँ पर क्लिक करके कैटेगरी सेलेक्ट कर लेना होगा। उसके बाद यहाँ पर दो ऑप्शन दिया गया, पेमेंट और यहाँ पर बेनिफिशरी वैलिडेशन। सबसे पहले आप अपना पेमेंट को सेलेक्ट करेंगे, मतलब आप पेमेंट को चेक कर लेंगे। यहाँ पर बेनिफिशरी वैलिडेशन भी चेक कर सकते हैं, ऐसा कोई बात नहीं है। तो यहाँ पर दोनों में से आपको एक चेक करना होगा, उसके बाद आपको दूसरा भी चेक करके देखना होगा। तो सबसे पहले हम पेमेंट को चेक कर लेते हैं। चेक करने के लिए आपको यहाँ पर पेमेंट पर ही सिलेक्ट रहने देना होगा। उसके बाद यहाँ पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर लिखा हुआ इंटर एप्लीकेशन आईडी, जो आपका pm Kisan का जो रजिस्ट्रेशन आईडी है आप यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद ये जो कैप्चा देख पा रहे हैं, इस कैप्चा को आपको इस बॉक्स पर फिलअप करना होगा। उसके बाद सर्च बार पर आपको क्लिक कर देना होगा। तो यहाँ पर हम रजिस्ट्रेशन नंबर और कैप्चा डाल दिया। डालने के बाद सर्च बार पर हम क्लिक कर देते हैं। उसके बाद थोड़ा सा प्रोसेसिंग लिया जाएगा। उसके बाद क्या देख पा रहे हैं, यहाँ पर थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल कर देते हैं। तो इनका रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर शो कर रहा है और यहाँ पर उसका नाम देख पा रहे हैं, जिनका pm Kisan सम्मान निधि योजना में नाम दिया हुआ है उनका नाम यहाँ पर देख पा रहे हैं और उनका बेनिफिशरी कोड भी यहाँ पर शो कर रहा है। और इनका यहाँ पर देख पा रिक्वेस्ट डेट जो यहाँ पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर चौदह नवंबर दो हज़ार तेईस यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है। चौदह नवंबर तक इनका बेनिफिशरी में UID never enable for DBT का प्रॉब्लम शो कर रहा है, जैसे कि UID does not belong to beneficiary UID from beneficiary file, इस तरह का प्रॉब्लम शो कर रहा था। मतलब यहाँ पर चौदह नवंबर तक इनका प्रॉब्लम शो कर रहा था। उसके बाद सोलह नवंबर को जो लास्ट अपडेट आया है, यहाँ पर देख पा रहे हैं सोलह नवंबर को इनका रिक्वेस्ट यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पर बेनिफिशरी वैलिडेशन यहाँ पर हो चुका है। और यहाँ पर जब pm Kisan सम्मान निधि योजना की तरफ से जो पैसा भेजा जाएगा वो यहाँ पर अप्रूवल हो चुका है और इनका pm Kisan सम्मान निधि योजना का पैसा भी इनका अकाउंट में आ चुका है। और पैसा जो आया है सत्रह ग्यारह दो हज़ार तेईस को pm Kisan सम्मान निधि योजना का पैसा इनका अकाउंट में आया है। और ये कब pm Kisan सम्मान निधि योजना में रजिस्ट्रेशन किया है वो भी आपको हम दिखा देते हैं। इसके लिए आपको क्या काम करना होगा, आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा बेनिफिशरी वैलिडेशन पर, मतलब इनका बेनिफिशरी कब यहाँ पर जनरेट किया गया है, बेनिफिशरी अपडेट हुआ है, कब इनका pm Kisan सम्मान निधि योजना में रजिस्ट्रेशन हुआ है वो आपको हम दिखा देते हैं। इसके लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर थोड़ा सा इसको जूम कर लेते हैं और ये जो कैप्चा देख पा रहे हैं इस कैप्चा को हम यहाँ पर फिलअप कर देते हैं। तो यहाँ पर हम कैप्चा को फिलअप कर दिया। करने के बाद हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं सर्च बार पर। जैसे हम यहाँ पर क्लिक किए, क्लिक करने के बाद थोड़ा सा प्रोसेसिंग लिया, उसके बाद इनका बेनिफिशरी का जो वैलिडेशन है आप यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर देख पर इनका एप्लीकेशन आईडी जो रजिस्ट्रेशन नंबर जो आपका पेमेंट स्टेटस में हम दिखाए इनका, और उनका नाम भी यही है, सेम नाम है। और इनका जो pm Kisan सम्मान निधि योजना में जो रजिस्ट्रेशन किया हुआ है यहाँ पर देख सकते हैं। इसको थोड़ा सा हम जूम कर लेते हैं। यहाँ पर देख पा रहे हैं नौ दिसंबर दो हज़ार उन्नीस यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है। नौ दिसंबर 2019 से पहले pm Kisan सम्मान निधि योजना में इनका रजिस्ट्रेशन हुआ है और इनका pm Kisan सम्मान निधि योजना का जो पैसा 9 दिसंबर से लेकर अब तक इसका अकाउंट में नहीं भेजा गया है। जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे सभी जगह पर यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है। यहाँ पर आधार नोट सीडेड यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है। यहाँ पर देख पा रहे आधार नोट सीडेड का ऑप्शन शो कर और यहाँ पर बैंक की तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया गया है, इसके लिए यहाँ पर रिजेक्ट कर दिया गया है। इसी तरह से ही इनका सभी स्टेटर में प्रॉब्लम दिखा रहा है। तो pm Kisan सम्मान निधि योजना में जो आधार बेस पर जो पैसा भेजने का जो प्रोसेस चालू किया गया है, उसके बाद ये 2023 में अपना प्रॉब्लम को सॉल्व किया है। सॉल्व करने के बाद pm Kisan सम्मान निधि योजना का पैसा जो पंद्रहवीं किस्त के समय पर उनका पहला पेमेंट आया है। इसी तरह से अपना बेनिफिशरी आप चेक कर लें कि आपका बेनिफिशरी स्टेटर में क्या क्या प्रॉब्लम शो कर रहा है। तो आपका प्रॉब्लम कहाँ पर शो करेगा, जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे हैं, यहाँ से आपका एक स्टेटमेंट यहाँ पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर एक स्टेटमेंट हुआ, उसके बाद एक स्टेटमेंट ये हुआ, मतलब प्रत्येक चार महीने के बाद बाद जो पैसा भेजा जाता है उसका यहाँ पर स्टेट स्टेटस यहाँ पर देख पाएंगे कि इसके बीच में आपका किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम तो नहीं है। जैसे कि यहाँ पर दस नवंबर यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है और यहाँ पर दो हज़ार तेईस भी लिखा हुआ आ रहा है। और ये अपडेट जो देख पा रहे हैं यहाँ पर सब कुछ यहाँ पर सही भी हो चुका है pm Kisan सम्मान निधि योजना में। ये वाला अपडेट तो इनका सही हो चुका है, लेकिन इससे पहले वाला सभी प्रॉब्लम यहाँ पर शो कर रहा है। तो आपको यहाँ पर ही देखना होगा कि इस जगह पर कोई भी प्रॉब्लम शो तो नहीं कर रहा है, जो कि यहाँ पर खाली बॉक्स पर पड़ा हुआ है। एरर डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है, जैसे कि यहाँ पर भी एरर डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ आ रहा है, एरर डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ है, एरर डिस्क्रिप्शन। इसी के सामने जो भी प्रॉब्लम होगा आपका यहाँ पर शो करेगा। अगर आपका ट्रांजैक्शन फेल का प्रॉब्लम शो करा तो आपको दूसरे बैंक में एनपीसीआई लिंक करना होगा। इनका प्रॉब्लम क्या था, आधार एनपीसीआई का प्रॉब्लम, क्योंकि आधार बेस पर जो पैसा भेजा जा रहा था इसका आधार एनपीसीआई लिंक क्या हुआ नहीं था, इस कारण से pm Kisan सम्मान निधि योजना का पैसा इतना जो पैसा इनका नहीं आ पाया है, इसी के कारण से ही नहीं आया है। इसी तरह से अगर आपका किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम आ रहा है और आपको समझ में नहीं आ रहा है तो कमेंट बॉक्स पर आप ज़रूर बताएं, उसका रिप्लाई हम देने का कोशिश करेंगे। जो भी आपका एरर डिस्क्रिप्शन में के जगह पर लिखा हुआ रहेगा वही आपको लिख कमेंट करना होगा और उसका रिप्लाई हम तुरंत देने का कोशिश करेंगे। तो वीडियो को अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल में नए हैं तो चैनल को।